सबको नमस्कार दिल्ली में ओक्सीजन की कमी को दूर करने के लिए कई सारे कदम उठाए जा रहे हैं इस पे हम रात दिन लगे हुए हैं और कुछ जो एहम कदम उठाए गए हैं वो मैं आपके साथ साजा करना चाहूँगा ये देखने में आया है कि केंदर सरकार ने जितनी औक्सीजन हम लोगों को एलोट की है हमें एलोकेशन की है वो भी उसको भी हमें रिसीव करने में परिशानी इसलिए हो रहे हैं कि टैंकरों की बहुत कमी हैं चारो तरफ टैंकरों की कमी है, ओक्सिजन तो फिर भी इदर उदर मिल जाती है, लेकिन टैंकरों की बहुत कमी है, तो दिल्ली सरकार ने बैंककॉक से 18 टैंकर इंपोर्ट करने का निरने लिया है, ये टैंकर कल से आने चालू हो जाएंगे, और केंदर सरकार से हमने इसके लि केंद्र सरकार का भी पूरा सहयोग मिल रहा है इसमें तो अगर 18 टेंकर बैंककॉक से कल से आने चालू हो जाएंगे वो 18 टेंकर आ जाते हैं तो जो ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने की परेशानी आ रही थी वो परेशानी दूर हो जाएगी और हमें अपनी पूरी इसमें पूर्फ के प्लांट इंपोर्ट कर रहे है उच्टो रिडी टू यूस प्लांटस हैं और तुरंत इनका इस्तेवाल शुरू किया जा सकता है इससे भी इनको 21 ऑक्सीजन के प्लांटस को अलग-अलग अस्तालों में लगा देंगे तो उन अस्तालों में अश्याएं प्रिमंत्रियों को मैंने चिठी लिखी थी, उनसे मदद मागी थी, और हमें बहुत जबरदस्त सहयोग मिल रहा है, बहुत लोगों के ओफर आई हैं, उन सब के साथ बाच्ची चल रही है, बहुत सारी चीजें आगे बढ़ रही हैं बड़ी तेजी के साथ, उनमें से कई लो हमारे कहते हैं कि जब आदमी किसी की मदद करे तो दाएं हाथ से मदद करे तो बाएं हाथ को भी पता नहीं चलना चाहिए कि उसने मदद की है, इस एटिट्यूड के साथ हमारे सब लोग मदद कर रहे हैं, मैं उन सारी सरकारों का, सभी मुख्यमंत्रियों का, सभी उद्यो जब दिल्ली में अस्पतालों में बहुत ज़ादा करना चाहता हूं। जब दिल्ली में बहुत ज़ादा करना चाहता हूं। जब दिल्ली में बहुत ज़ादा करना चाहता हूं। जब दिल्ली में बहुत ज़ादा करना चाहता हूं। कई सारे इशूस थे इसके ट्रांस्पोर्टेशन को लेके और वो बहुत सारे इशूस थे जो सौट आउट किये गए हैं। केंदर सरकार के उन सभी अधिकारियों का और केंदर सरकार का तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूं। जोनों ने इस कठिन घड़ी में हम लोगों का सहयूग किया। और आज सुबह केंदर सरकार भी इंपोर्ट कर रही है कई सारे टैंकर्ज। दिल्ली के लिए पांच अलग से टैंकर केंदर सरकार ने हमें धी हैं। उसके लिए भी मैं केंदर सरकार का शुक्रियादा करना चाहता हूं। अगले एक महीने के अंदर दिल्ली में हम 44 ऑक्सीजन के प्लांट्स लगाने जा रहे हैं। 44 इसमें 8 प्लांट्स केंदर सरकार लगा रही है। वो कुछ बीच में डीले हो गया था जो भी कारन रहे। लेकिन अब उमीद है कि 30 अपरिल तक ये शायद 8 प्लांट्स लगके तयार हो जाएंगे। और 36 प्लांट्स ऑक्सीजन के दिल्ली सरकार लगा रही है। जिसमें से मैंने बताया जैसे आपको 21 प्लांट्स फ्रांस से आ रहे हैं और बाकी 15 प्लांट्स हमारे देश के हैं। तो 36 ऑक्सीजन के प्लांट्स अगले एक महीने के अंदर दिल्ली सरकार लगा रही है। इन 44 प्लांट्स को अलग-अलग अस्पतालों में जब लगाया जाएगा तो उससे ऑक्सीजन के सप्लाई काफी इंप्रूव होगी। एक यह देखने में आ रहा है कि यह वाली जो वेव आई है यह ज्यादा खतरनाक है। एक तो फैल जादा रही है बहुत तेजी से फैल रही है। और जो लोग भुछी से इस्यादा रहे है। अस्पतालोंड्त के काम कर रहा है। बेड भरे हुए हैं, आईस्यू बेड भरे हुए हैं, तो आईस्यू बेड को बहुत बड़े स्तर पे विस्तार कर, केंदर सरकार ने 500 आईस्यू बेड हम लोगों को बना के दिये, DRDO के, एरबोट के पास, और आपको जानके ताज्यूब होगा कि वो प्लांट जैसे ही बनके तयार हुए, जैसी हमने एनाउंस किया, तीन घंटे के अंदर 500 के 500 बेड भर गए, केवल तीन घंटे के अंदर, इतने सीरियस मरीज घूम रहे हैं, जो इलाज ढून रहे हैं, तो अभी हम 500 आईस्यू बेड आज सुबह मैं मुआइना करके आया हूँ, जी टी बी हॉस्पि स्वामी सत्संग में हम 200 आईस्यू बेड तयार कर रहे हैं, तो ये 1200 आईस्यू बेड गंभीर मरीजों की देखवाल के लिए, ये 1200 आईस्यू बेड दस मई तक बन के तयार हो जाएंगे, इस से मुझे लगता है कि लोगों को भी बहुत रहत मिलेगी और पूरे सिस्टम को बहुत रहत मिलेगी जो अभी पूरी तरह से स्ट्रेच हो गया है, तो हम लगे हुएं, 24 घंटे लगे हुएं, सब के साथ मिलके काम कर रहे हैं, सारी सरकारों के साथ, सारे देश में, राज्य सरकारों के साथ, केंदर सरकार के साथ, अलग-अलग समाज से भी संस्थाओं के साथ, उद्योग पतियों के साथ, सब के साथ मिलके काम कर रहे हैं, सब का सहयोग मिल रहा है, और मेरी यही एक उम्मीद है, कि अगर हम सब मिलके काम करेंगे, तो कोई कारण नहीं है कि हम इस पे जीत नहीं पा सकते हैं नमस्कार प्रिए शबस्टर नहीं है, प्रिए टार्श कारेंगे, तो कि अगर के साथ, यहीं है झाल रहे हैं, सब कर दो कर दो कि अगर कि इस प्रिंट को अगरा के सब कर सकते हैं